जो मिला है वो किसी से कम नहीं, और जो आपको ना मिले उसका कभी गम नहीं।
हौसले बुलंद कर, हौसले बुलंद कर, तेरी मंजिल तेरे बहुत करीब है। अच्छे से कर पाओगे।
सर, हर साल खबरें आती हैं कि नंबर कम आने की वजह से बच्चे सुसाइड कर लेते हैं। ऐसे स्टूडेंट से आप क्या कहना चाहेंगे?
गली गली और मोहल्ला करते करते हो हल्ला, गली गली और मोहल्ला करते करते हो हल्ला, हल्ला हो हल्ला हल्ला हो हल्ला हल्ला हो हल्ला हल्ला हो हल्ला हल्ला।
नमस्कार, मैं हूं aakash_mishra और आप देख रहे हैं the_gali_mohall_show। Board परीक्षाओं का समय आ गया है। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी लाखों स्टूडेंट बोर्ड परीक्षाओं की तैयारियों में जुट गए हैं। ऐसे में किन टॉपिक्स पे अधिक फोकस किया जाए कि बचे हुए कम समय में भी अच्छे मार्क्स लाए जा सकें, यही सब बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पिछले दो दशकों से shahjahanpur में सभी गली मोहल्लों के स्टूडेंट को शिक्षित करते आ रहे हैं शहर की सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग के संचालक व मोटिवेशनल स्पीकर अभिषेक शुक्ला जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में। आप लोगों को बताते चलें कि हमारी गली मोहल्ला की टीम को भी आपके द्वारा ही शिक्षित किया गया है। सर, जो बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको आप क्या सुझाव देना चाहेंगे?
सबसे पहले तो सभी स्टूडेंट्स को यूपी Board Exams के लिए बेस्ट ऑफ लक, और कोशिश करिए कि अपने जो ड्रीम को आपने अपने अंदर पाला है उसको प्रूव करने का वक्त आ गया है। और रही बात तैयारी की, तो तैयारी अब जितना भी कम समय बचा हुआ है उसमें कोशिश करें कोई भी नई तैयारी आप लोग ना करें, और जो आपने पढ़ा हुआ है केवल उसको रिवाइज़ करें। जैसे जो लोग साइंस साइड स्टूडेंट हैं, मैं उनको सजेस्ट करना चाहूँगा कि फिजिक्स केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट को वो थोड़ा सा लिख कर देखें, और जो न्यूमेरिकल पोर्शन है उसके ऊपर काफ़ी फोकस करें, और न्यूमेरिकल को पूरे लगाने की कोशिश ना करें। जो जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल हैं उनका तरीका क्या है, कि क्या उसकी लैंग्वेज है, उसको पढ़कर समझकर उसको हल करने की कोशिश करें। क्योंकि अगर इस टाइम पर आप कोई आप नया पढ़ेंगे तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर नहीं होगा। जो आपने पूरे साल भर पढ़ा हुआ है, जो आपके टीचर्स ने आपको सिखाया हुआ है, केवल अब आप उसके ऊपर काम करिए और बहुत अच्छे नंबरों से आप इस बार की परीक्षा में shahjahanpur का नाम रोशन करेंगे। और shahjahanpur के सभी स्टूडेंट से मैं एक और रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मैं पिछले तीन चार सालों से इस चीज़ को देख रहा हूँ कि हम लोग यूपी का तो सपना भूल ही चुके हैं कि हम यूपी में कभी टॉपर आ पाएँ, हम मंडल तक भी नहीं आ पाए हैं। काफ़ी तीन चार सालों से shahjahanpur के शहरी जनता का तो जो स्टूडेंट लॉबी है उसका तो स्तर और गिरता ही चला जा रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों से तब भी बच्चे टॉप टेन में आ जाते हैं, बट शहर के स्टूडेंट्स में पढ़ाई को लेकर मैंने देखा है कि रुझान थोड़ा सा कम होता चला जा रहा है। तो कोशिश करिए इस बार अपना हंड्रेड परसेंट परफॉर्म करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करते हुए अपने माँ बाप के सपनों को साकार करिए, अपने गुरुजनों का नाम रोशन करिए, और अपने परिवार के साथ साथ अपने शहर का, अपने विद्यालय का नाम भी आप लोग रोशन करिए। ऐसी हमारी आप लोगों से कामना है। और प्रयास करिए कि अपनी हंड्रेड परसेंट मेहनत को आप कर सकें, और थोड़ा सा टाइम टेबल के अंदर परिवर्तन लाइए। जैसे कि शादियों का सीज़न चल रहा है तो कोशिश करिए कि अपने जो टाइम टेबल की पढ़ाई का है उसको सेपरेट करते हुए शादी बारातों से थोड़ा सा दूर रहें और अगर जाना भी पड़ जाए तो कम समय में जाकर बस उसको अटेंड करके दोबारा अपनी पढ़ाई पर लग जाएँ, क्योंकि अगर आप माहौल को परिवर्तित करेंगे तो आपका मन पढ़ाई से थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाएगा। दूसरी बात क्या है कि अगर आप जितना ज़्यादा समाज के अंदर इधर उधर जाएंगे, घूमेंगे, तो आपके मन में अपनी पढ़ाई से ज़्यादा इधर उधर का डाइवर्जन रहेगा। आप इस समय पूरा टारगेट अपनी पढ़ाई पर रखिए। और लास्ट में थोड़ी सी बात यही कहना चाहेंगे कि आपकी जीत आपके माँ बाप की जीत है, आपके गुरु की जीत है, आपके परिवार की जीत है, आपके विद्यालय की जीत है, आपके जनपद की जीत है। तो इन सबको जिताने के लिए अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट मेहनत करिए। और कोई भी काम जब पूरी शिद्दत के साथ किया जाता है, पूरी मेहनत के साथ किया जाता है, तो वो काम बहुत अच्छी तरीके से होता है। अब रही बात टॉपिक की, तो साइंस साइड वालों से मैं कहना चाहूँगा, फिजिक्स में कोशिश करें कि जो लास्ट के टॉपिक हैं उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान दें। जैसे आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स है या न्यूक्लियर है या एटॉमिक है या ऑप्टिक्स है, इन यूनिट्स पर ज़्यादा ध्यान दें। होता क्या है कि हम इलेक्ट्रिक और मैग्नेट का एक हवा क्रिएट कर लेते हैं, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल पोर्शन ज़्यादा है, थ्योरी भी ज़्यादा है, तो हमें लगता है कि अरे हमको न्यूमेरिकल नहीं आ रहे हैं, हमारी फिजिक्स बड़ी वीक है। तो कोशिश करिए पहले लास्ट के चैप्टर पहले क्लियर कर लीजिए और इन चैप्टर्स को लास्ट में पढ़ के जाइए। बस एक बात और कि नया मत पढ़िएगा बिल्कुल भी, जो आपने साल भर पढ़ा वही पढ़िएगा। केमिस्ट्री के पोर्शन में रिएक्शंस को लिख लिख के देखिए, क्योंकि केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जितना आप लिखेंगे उतना ही ज़्यादा आपके अंदर इंप्रूवमेंट होगा। और केमिस्ट्री का ब्रह्मास्त्र स्टार्टिंग के फाइव लेसन जो आपके फिजिकल केमिस्ट्री से लिए गए हैं उनके ऊपर पूरा फोकस करिएगा, उन्हीं के अंदर न्यूमेरिकल भी हैं, उन पर ध्यान रखिएगा। मेटलर्जी पोर्शन पर ध्यान थोड़ा सा दीजिएगा और ये आपके जो ग्रुप्स हैं जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के हैं उनको थोड़ा सा देख लीजिएगा। केमिस्ट्री में थोड़ी सी प्रॉब्लम बच्चों को ये आती है कि उसमें चॉइस नहीं होती है, बट फिजिक्स में चॉइस होती है कि अगर चार सवाल हैं तो आपको तीन करने हैं या तीन हैं तो दो करने हैं, बट केमिस्ट्री में जितने सवाल हैं वो सारे करने हैं। दूसरा, टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा रखिएगा। होता क्या है कि कभी-कभी इंटेलिजेंट स्टूडेंट तीन घंटे एग्ज़ाम को देता रहता है और उसका तब भी पेपर छूट जाता है। तो प्रयास करिएगा कि टाइम मैनेजमेंट आपका बहुत अच्छा हो। एक पेपर लेकर उसके सारे क्वेश्चन को टाइम से डिवाइड करके देखिएगा कि एक क्वेश्चन करने में आपको कितना टाइम लग रहा है। और एग्ज़ाम देते समय दो बातों का विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा। सबसे पहली बात यह कि जो क्वेश्चन आपको सबसे अच्छा आता हो सबसे पहले आप उससे स्टार्ट करिएगा, जिससे क्या होगा कि आपका एक कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और आपको धीरे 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 सारे क्वेश्चन याद आने लगेंगे। दूसरा, जब आप एग्जाम देने जाइएगा तो उससे पहले कभी भी अपने किसी भी फ्रेंड सर्किल में पढ़ाई का डिस्कस मत करिएगा कि आपका क्या तैयार है, उसका क्या तैयार है, क्योंकि अगर उसने आपसे कोई क्वेश्चन कर दिया कि आपका ये क्वेश्चन तैयार है और अगर वो आपका तैयार नहीं हुआ तो आप उसको लेकर पूरे रास्ते भर टेंशन में रहोगे और हो सकता है वो क्वेश्चन एग्जाम में ना आए, उसके बावजूद आप अपना बाकी सारा कुछ भूल जाओगे। एग्जामिनेशन हॉल से पहले आपका माइंड होता है पचास हज़ार क्वेश्चनों पर, लेकिन एग्जामिनेशन के अंदर जैसे ही हाथ में आपके पेपर आता है आपका वही माइंड होता है मात्र पंद्रह से बीस क्वेश्चनों पर। तो जब पचास हज़ार की कैपेसिटी आप बीस पर लगाओगे तो ऑटोमेटिक आप जीत जाओगे। और कोशिश करिए इस बार शहर का नाम बहुत रोशन हो और हम लोग लखनऊ तक पहुँचें, लखनऊ तक जीत कर आएँ और अपने जनपद का नाम रोशन करें। अंत में सभी लोगों को best of luck for your exam. जीत कर आइए, shahjahanpur का नाम रोशन करिए, माँ बाप का नाम रोशन करिए, गुरुजनों का नाम रोशन करिए। बस यही दुआएं हमारी आप लोगों के प्रति हैं। और आज इस बार हमें उम्मीद भी लगती है कि आप लोग कुछ नया करेंगे। Thank you very much.
अब हमारे साथ मौजूद हैं shahjahanpur के ऐसे शिक्षक जिनके पढ़ाए हुए कई दर्जनों स्टूडेंट अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में जॉब कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं विचित्र अग्निहोत्री जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में। सर, जो स्टूडेंट बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको आप क्या सुझाव देना चाहेंगे?
बहुत बहुत धन्यवाद आकाश और आपकी गली मोहल्ला टीम को। सबसे पहले जो बोर्ड परीक्षा में भाग लेने जाने वाले जो हमारे प्यारे छात्र हैं, यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड या, या आईसीएसई बोर्ड के, उनको ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएँ कि परीक्षा के माध्यम से अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होकर के अपने सपनों को तथा अपने माता-पिता गुरुजनों के सपनों को साकार करें। मैं उनको ये बताना चाहूँगा कि आपकी बोर्ड परीक्षा में बहुत ही कम समय बचा है, तो लिहाजा जो आपने कंटेंट अपने सिलेबस का है जो कवर नहीं कर पाया है उसके कंप्लीट होने के चक्कर में आप मत भागिए। जो आपने कंटेंट पहले से ही कर लिया, पूरा कंप्लीट हो चुका है, आप उस पर फोकस कीजिए, उसको तैयार कीजिए। आप ये मान चलिए कि जैसे कि मान लिया कि आपके सिलेबस का ट्वेंटी परसेंट पार्ट आपने अच्छे से नहीं तैयार किया है और एट्टी परसेंट पार्ट आपको बहुत अच्छे से आता है, तो आपको उस एट्टी परसेंट पर फोकस करना है। ये मान चलिए कि जो एट्टी परसेंट है उसमें तो कुछ भी आएगा, हमें छोड़ना ही नहीं है, और ट्वेंटी परसेंट जो अभी तक मैंने तैयार नहीं किया है उस पर बेवजह मैं ध्यान नहीं दूंगा, जिससे कि अगर मैंने उस पर अपना टाइम बर्बाद किया तो जो मुझे आता है वो भी मेरा चला जाएगा। साथ ही साथ जैसे कि मेरा सब्जेक्ट रहा है कि मैथमेटिक्स, मैं मैथमेटिक्स पढ़ाता था, आज भी पढ़ाता हूँ कुछ बच्चों को। तो मैथमेटिक्स में जो टेंथ के बच्चे हैं, जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं, उनको बताना चाहूँगा, जैसे ट्वेल्थ के बच्चे जो पार्ट जो एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, उनसे कहेंगे कि आपके जो मैथमेटिक्स में एक जो कैलकुलस का पार्ट है, कैलकुलस का डिफ्रेंसिएशन, इंटीग्रेशन, डिफरेंशियल इक्वेशंस, ये आपको मैक्सिमम मार्क्स दिलाएंगे। नियर अबाउट अगर आपको अच्छी तैयारी है तो forty five fifty marks, forty five marks तक आपको दिलाएंगे। एक chapter L P P, linear programming problem, एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, उसमें सॉलिड मार्क्स आपको मिलेंगे। साथ ही साथ जो थ्री डी और वेक्टर वाला पोर्शन है उसमें बच्चों को थोड़ी कन्फ्यूजन रहती है, अच्छे से थोड़ा ध्यान रखना है आपको, आपने अच्छा किया अच्छे मार्क्स दिलाएंगे, तो लिहाजा अच्छे से तैयारी करो इनकी। और टेंथ वाले बच्चों से मैं ये कहना चाहूँगा कि स्टैटिक्स हो गई, प्रोबेबिलिटी हो गई, ये अच्छे मार्क्स आपको दिलाएंगे। साथ में ट्रिग्नोमेट्री है, हाइट एंड डिस्टेंस है, अच्छे से फोकस करो। कंस्ट्रक्शन जो ऐसा है उसमें एक क्वेश्चन लॉन्ग जो आएगा आपको पक्का वही नंबर दिलाएगा, अच्छे नंबर दिलाएगा।
तो लिहाजा अपने ऊपर किसी को दबाव को आने ना दें, अच्छे से बोर्ड परीक्षा की तैयारी करें। पढ़ाई के साथ साथ इस समय सबसे ज़रूरी चीज़ है कि अपने ऊपर तनाव को ना हावी होने दें, और तनाव को हावी ना हो पाए इसके लिए संतुलित आहार और पर्याप्त नींद लेना बहुत आवश्यक है। आप कोशिश कीजिए कि इस समय पढ़ाई के दबाव के साथ साथ आप शाम को रात में पढ़ाई दस या साढ़े दस तक आप सोने के लिए चले जाएं और सुबह कोशिश कीजिए जल्दी ज़्यादा जल्दी उठेंगे, ज़्यादा कवर करेंगे। चार बजे, साढ़े तीन बजे, छः घंटे की नींद इस समय पर्याप्त है, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ में आप थोड़ा स्ट्रगल नहीं करोगे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। छः घंटे की नींद पर्याप्त है। आप साढ़े चार बजे उठिए, चार बजे उठिए, आप अपना कवर कीजिए। और कहा जाता है कि सुबह का पढ़ा हुआ बच्चों को जल्दी तैयार होता है, आप अच्छे से कर पाओगे।
सर, हर साल खबरें आती हैं कि नंबर कम आने की वजह से बच्चे सुसाइड कर लेते हैं, ऐसे स्टूडेंट से आप क्या कहना चाहेंगे?
उन स्टूडेंट्स के लिए हम यही कहेंगे कि आप किसी कारणवश अगर असफल हो जाते हैं या कम मार्क्स लेके आ सकते हैं, केवल नंबर लाना आपकी बुद्धिमत्ता की पैमाना नहीं है। कोई बात नहीं, कहीं पर कोई कमी रह गई होगी, आप अपने आप को आगे फिर से प्रूव करेंगे, लेकिन गलत कदम उठाना बिल्कुल ही एक तो बेवकूफ़ी की पहचान है। आपके माँ बाप के, आपके गुरुजनों के आपके सपने होते हैं कि वो आप उनके साकार करेंगे, लेकिन आप ऐसा मूर्खतापूर्ण कोई कदम उठाएंगे जो कि बहुत ही ख़राब है। तो लिहाजा बच्चों से ये कहेंगे कि दबाव को अपने ऊपर आने ही ना दें, दबाव को लाना ही नहीं, अपने ऊपर लाना ही नहीं देना है। अच्छे से तैयारी कीजिए। कहीं कोई अगर आपके सफलता में कहीं से कुछ कमी रह जाती है, कोई दिक्कत नहीं, आप दोबारा फिर से करेंगे, आपको कई मौके मिलेंगे, लेकिन आप कोई गलत कदम उठाने की नहीं सोचना है।